हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे और शरीर के अनचाहे बालों को आसानी से दूर करने का और उन्हें परमानेंटली हटाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ, जिससे आपके चेहरे और शरीर के अनचाहे बाल परमानेंटली रिमूव हो जाएँगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को ज़रूर क्लिक कर लें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे लोगों के चेहरे और शरीर पर अनचाहे बाल निकल आते हैं, जिसे हटाने के बावजूद भी ये दोबारा वापस आ जाते हैं, यानी कि परमानेंटली रिमूव नहीं होते। मेरे इस नुस्खे से आपके अनचाहे बाल परमानेंटली रिमूव हो जाएँगे, यानी कि हमेशा के लिए दूर हो जाएँगे। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा जौ का आटा। आपको जौ का आटा लेना है। जौ का आटा मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। जौ का आटा हमारी त्वचा के रंग को गोरा करता है, साथ ही यह चेहरे और शरीर से अनचाहे बालों को हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इससे आपकी त्वचा अच्छे से क्लीन भी होगी और इससे आपके अनचाहे बाल भी जड़ से हमेशा के लिए दूर हो जाएँगे। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है हल्दी। इसमें आपको हल्दी मिक्स कर लेना है। हल्दी अनचाहे बालों की जड़ों को कमज़ोर बनाता है, जिसे अनचाहे बाल जड़ से दूर होते हैं और वो दोबारा वापस नहीं निकलते, यानी कि वो परमानेंटली रिमूव हो जाते हैं। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है थोड़ी सी मात्रा में नमक, एक या दो चुटकी नमक। नमक भी अनचाहे बालों की जड़ों को कमज़ोर करता है, जिससे वो गिरने लगते हैं, झड़ने लगते हैं। नमक से आपके बाल परमानेंटली रिमूव हो जाएँगे। अब आपको गुलाब जल लेना है और आपको एक पेस्ट तैयार करना है। आप चाहे तो प्लेन वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं पेस्ट तैयार करने के लिए, या फिर आप गुलाब जल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको गाढ़ा सा पेस्ट तैयार करना है इस तरह से। अब आपको इसे अनचाहे बालों वाले स्थान पर लगाना है। इसे अच्छी तरह से लगाएँ। जिस स्थान से आपको अनचाहे बाल रिमूव करने हैं उस जगह पर आप इसे लगाएँ और जब ये ड्राई हो जाए तो आप इसे रगड़ते हुए छुड़ा लें। इसके साथ ही आपके अनचाहे बाल भी निकल जाएँगे। इसके इस्तेमाल से आपके बाल परमानेंटली रिमूव हो गए, यानी कि वो हमेशा के लिए रिमूव हो जाएँगे। साथ ही आपकी त्वचा भी काफी खूबसूरत होगी, आपकी त्वचा भी गोरी, ग्लोइंग और जवान हो जाएगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।